नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, कल टेक्नीशियन का जो नए तरीके से आपको फॉर्म भरना है उसके रिगार्डिंग इतना हौच पौच चीज़ें हो गई है कि पता नहीं चल रहा है कि क्या कंडीशन है, कौन से लोग एलिजिबल है, कौन से नहीं है, क्या ग्रेड वन वाले भर सकते हैं, किसी का जो आपके टेक्नीशियन का जो सर्टिफिकेट है वो अभी इशू हुआ है तो वो क्या पुराने वैकेंसी जो भरे थे उसमें फिर से भर सकते हैं, आ, या जो नहीं बच्चे भरे थे यानी कि कोई भी फॉर्म नहीं डाले थे टेक्नीशियन का और उनका अभी सर्टिफिकेट इशू हुआ है तो क्या वो भर सकते हैं। मतलब कि तरह तरह के कमेंट आ रहे हैं। आप देखेंगे कि आपके कमेंट भरे पड़े हैं और इन्हीं सबको एक वीडियो में कंपाइल करके जहां तक पॉसिबल हो सबका आंसर देने की कोशिश करेंगे, लेकिन छूट भी जाएगा तो आप कमेंट करिएगा, हम नेक्स्ट वीडियो में भी बहुत सारे चीज़ों को कवर करेंगे। तो इस वीडियो में बहुत सारे ऐसे चीज़ों को कवर करेंगे जो कि कोई भी यूट्यूबर आपको नहीं बताएगा और जो बताएंगे वो आपको नोटिस के माध्यम से बताएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो कि हम अपने मन से बताएंगे। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं तो टेक्स्ट बुक का आज शानदार ऑफर चल रहा है अट्ठाईस से तीस सितंबर के बीच। यहाँ पे आपको पास प्रो और the lowest price ever चल रहा है, नेवर अगेन। तीन सौ पंचानवे रुपया में आपको जो है वो ERMANISH coupon code जरूर यूज कीजिएगा, जिससे कि आपको बारह परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा और आपको ये भी पैसा रिफंड कर दिया जाएगा कोई भी एग्जाम में आप सिलेक्शन लेते हैं तो। यहाँ पे आपको सात सौ प्लस एग्जाम के लिए अस्सी हज़ार प्लस मॉक टेस्ट, बारह प्लस लैंग्वेज में बीस लाख प्लस आपको एक्टिव यूजर मिल जाएंगे। अगर टेक्नीशियन ग्रेड थ्री की बात करें तो सात सौ तैंतीस टोटल टेस्ट मिल जाते हैं टेक्नीशियन ग्रेड वन के, तीन सौ सैंतालीस टेस्ट और जनरल साइंस के आपको तीन सौ इकतालीस टेस्ट मिल जाते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस ऑफर का लिंक दिया हुआ, जल्दी से ग्रैब कर लीजिए, टेक्नीशियन की तैयारी बूस्ट कीजिए। तो मैं बात कर रहा था कि क्या क्या इसमें प्रॉब्लम चल रहा है बहुत सारे। अब देख लीजिए, पहले कमेंट को ही हम देख लेते हैं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा। आपके कमेंट, जैसे मैंने एक स्क्रीनशॉट ले लिया है अभी अभी के आ, समय में, यहाँ पे नौ सोलह हो रहे हैं और दस बजे से मेरा ड्यूटी भी है तो नौ सोलह में ही हम वीडियो बना रहे हैं आपका। देखिएगा, या जो चीज़ें हैं, सबसे पहले इन्होंने कहा है कि सर जी मैंने पहले से फॉर्म फिल कर दिया था, अब न्यू ट्रेड से आईटीआई हो गई है, आ, ये उसे ऐड कर सकता हूँ या नहीं। देखिए, इनका आंसर है कि आप ऐड कर सकते हैं अगर पहले से भी आपने सपोज एक कोई सिग्नल से आपने सॉरी इलेक्ट्रिकल से आपने किया था और इलेक्ट्रिकल को ही यूज किया, अभी आपको फीटर का डिग्री मिल गया हाल ही फिलहाल में या मिलने वाला है दस दिन के अंदर, चूँकि अभी दो से सोलह तक डेट है ना, तो सोलह से पहले तक अगर आपको लगता है कि हमारा इशू हो जाएगा तो उस दिन भर दीजिएगा और उस डिग्री पे भी आप सभी पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। कैसे, मैं अभी नोटिस के माध्यम से आपको दिखा देता हूं। उसके बाद एक आ, आ, कमेंट है, सर मेरा आईटीआई पंद्रह सितंबर को कंप्लीट हुआ है और सर्टिफिकेट भी आ गया है तो भर सकता हूं। हाँ बिल्कुल भर सकते हैं, क्योंकि आपका जो लास्ट डेट है वो सोलह अक्टूबर है, तो सोलह अक्टूबर तक अगर आपके सर्टिफिकेट सोलह अक्टूबर तक इशू है तब पर भी आप भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इनके लिए भी आंसर हाँ है और इसको भी प्रूफ करेंगे अभी आपके नोटिस दिखा के।
एग्ज़ाम कब तक होगा ये टेक्नीशियन का, ये तो हम इनका आंसर बाद में देंगे, चूँकि ये अभी हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। जो प्रैक्टिकल जो चीज़ें हैं, नोटिस के माध्यम से जो चीज़ें हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। ग्रेड वन में भी भर सकते हैं क्या, यही सबसे बड़ा प्रश्न उठ रहा था अभी तक का। ग्रेड वन में भी भर सकते हैं। देखिए ग्रेड थ्री के लिए ही मॉडिफिकेशन लिंक आया है या न्यू वैकेंसी ऐड हुआ है, तो आपको ग्रेड वन में अगर भरना है तो आप नहीं भर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट लिख के ले लीजिए। आप अभी मेरी बातों से नाखुश होंगे, लेकिन नाखुश होना या खुश होना इस पे नहीं डिपेंड करता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, इस पे डिपेंड करता है कि नोटिफिकेशन में क्या दे रखा है। हाँ, आपको मैं कह दूंगा कि भर सकते हैं, व्यूज भी आएंगे, लेकिन क्या वो सही रहेगा? नहीं। तो आप नोटिस देख लीजिए, और नोटिस से अभी मैं प्रूव कर देता हूं कि ग्रेड वन नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ ग्रेड थ्री वाले के लिए है। उसके बाद सितंबर में आईटीआई वेल्डर ट्रेड पास आउट हुए हैं, एलिजिबल हूँ या नहीं? हाँ, इसके लिए भी मैंने बताया कि आप एलिजिबल हैं। अब बात कर लेते हैं नोटिस की, जिससे कि आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि मैं हाँ या ना बोल रहा हूँ, किस बेसिस पे बोल रहा हूँ। आप भी इस बात को समझिएगा कि इस नोटिस में क्या दे रखा है। देखिएगा यहाँ पे एक चीज़ जो है वो देखिएगा, दे बी, ये नए पुराने कैंडिडेट के बारे में दे रखा है, existing paid candidate of technician grade three. देखिए यहाँ पे ग्रेड टू का कोई भी, सॉरी ग्रेड वन का कोई भी चर्चा नहीं है, इसलिए मैंने बताया कि ग्रेड वन वाले नहीं भर सकते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ ग्रेड थ्री वाले के लिए है, ठीक है। तो ग्रेड वन वाले जो बोल रहे थे कि क्या नए बच्चे जो ग्रेड वन के लिए एलिजिबल है वो भर सकते हैं, तो नहीं, हंड्रेड परसेंट आप भर लीजिए, आपका होगा ही नहीं, ठीक है, वो आ, खुलेगा ही नहीं, ऑप्शन ही नहीं खुलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा जो एक क्वेश्चन का आंसर था, they will get only access, जो पुराने कैंडिडेट है, they will get access only for educational qualification. जो मैंने बोला इस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का कि जो अभी यहाँ पे देखिएगा मैंने पहले ही फॉर्म फिल कर दिया था, अब इनका एक और आईटीआई या हो गया है तो वो ऐड कर सकते हैं क्या, तो ऐड कर सकते हैं। क्यों ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे देखिएगा, they will access only educational qualification, यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को एक्सेस कर सकते हैं, बाकी जो कंडीशन है उसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि इसमें ऐड कर सकते हैं, जो आपके नए डिग्रियां आ गई, नए प्रकार के आपने आईटी किया उसको ऐड कर सकते हैं। और जब वो ऐड हो जाएगा तो उसके करस्पॉन्डिंग जितने भी पोस्ट हैं दो से लेके चालीस तक जितने भी पोस्ट हैं सभी के लिए आप ऑटोमेटिक जो है वो फिट हो जाएंगे और उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने बताया है कि मैं सभी क्वेश्चन का आंसर आपके नोटिफिकेशन के ही माध्यम से देने वाला हूं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं अपने मन से बोलूँगा आप खुश हो जाइएगा। देखिएगा तो ये हो गया आंसर, दो क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया, ठीक है। और एक क्वेश्चन का आंसर है ये कि पंद्रह तारीख तक, पंद्रह सितंबर को किसी ने कमेंट किया था कि पंद्रह सितंबर को मेरा सर्टिफिकेट इशू हो रहा है, तो वो नए कैंडिडेट के तौर पे आ जाएंगे। देखिएगा न्यू कैंडिडेट के लिए वो आ जाएंगे, चूँकि यहाँ पे Candidate who have not submitted applied for any CEN issued in uh, the in the year 2024 या आपके दो C E N zero two two thousand twenty में अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे तो वो उसका uh, जो डेट है वो आपका 16 अक्टूबर ही क्यों ना हो, आपका तो 15 सितंबर कम से कम है। 16 अक्टूबर तक का मैं बता रहा हूँ कि अगर आपके पास है डिग्री तो आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट उस तो ये चीज़ें हैं, कुछ जो आपके क्वेरी थे उसका आंसर लगभग आपको मैंने दे दिया। फिर भी यहाँ पे एक और क्वेरी है, एक जो क्वेरी है, एक क्वेरी ये है कि सितंबर में आईटीआई बिल्डर ट्रेड से पास आउट हैं तो एलिजिबल हूँ कि नहीं, आ, इसका भी मैंने लग, आ, आंसर लगभग दे ही दिया है। तो अब मुझे लग रहा है कि लगभग जितने भी प्रकार के क्वेरी हैं वो आपके आंसर हो ही गए हैं, लेकिन फिर भी आपके मन में डाउट लगता है कि सर मैं ऐसा आ, मेरे साथ है तो क्या मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं, मैं भर सकता हूँ कि नहीं भर सकता हूँ। अगले वीडियो में आपके फिर से कमेंट मैं देखूंगा और उसमें मुझे लगेगा कि इस कमेंट का आंसर मैंने नहीं दिया है और ये क्वेरी और भी बच्चों का होगा तो मैं उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बना दूंगा। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के वीडियो के लिए, चूँकि यहाँ पे मैं अपने मन से कुछ भी नहीं बताऊंगा, जो भी है वो सही है। हाँ, वो अलग बात है कि कुछ बच्चे इसको अन्यथा ले लेते हैं कि हमारे बारे में नहीं सोचता है या हमारे खुशी के बारे में नहीं सोचता है। भाई जो नोटिफिकेशन में रहेगा वही बताऊंगा ना, अपने मन से किसी को खुश करने के लिए अगर वीडियो बनाएंगे तो बाद में गाली ही पड़ेंगे। वैसे भी पढ़ते हैं छोटे यूट्यूबर को, वैसे भी पढ़ते हैं। चलिए कोई बात नहीं, ये सब तो पार्ट एंड पार्सल है यूट्यूबर के लाइफ का। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।